किसी बूंद के अंदर अतिरिक्त दाब का सूत्र देखने के बाद अब हम बुलबुले के अंदर अतिरिक्त दाब का सूत्र ज्ञात करेंगे। बूंद और बुलबुले में क्या फर्क होता है? यदि हम पानी की एक बूंद लेते हैं तो उसके अंदर पूरा द्रव होता है और यूँ कह सकते हैं कि उसकी ऊपरी सतह केवल एक ही पृष्ठ से बनी होती है, जो कि हमेशा तनाव में रहती है। क्योंकि अंदर की बात करें तो अंदर तो द्रव है, लेकिन जब हम बुलबुले को देखें तो बुलबुले के अंदर वायु होती है और बुलबुले के बाहर भी वायु होती है। इस प्रकार यदि बुलबुले के हम स्वतंत्र पृष्ठ को देखें तो उसमें दो स्वतंत्र पृष्ठ होंगे, अंदर की तरफ भीतरी वाला भाग भी होगा और बाहरी वाला भाग भी होगा। तो इस प्रकार जब हम बूंद के अंदर अतिरिक्त दाब का सूत्र ज्ञात करते हैं और बुलबुले के अंदर अतिरिक्त दाब का सूत्र ज्ञात करते हैं तो दोनों में डिफरेंस आ जाता है। बूंद में केवल एक स्वतंत्र पृष्ठ होगी, जबकि बुलबुले की बात करें तो वहां पे दो स्वतंत्र पृष्ठ होंगे। अब ये दो स्वतंत्र पृष्ठ होने के कारण जो उसका फाइनली सूत्र हमको प्राप्त होगा उसमें क्या अंतर आएगा, तो चलिए इसको हम डिराइव करते हैं और लास्ट में जो फॉर्मूला हमको प्राप्त होगा उसको हम बूंद, अ, में जो प्राप्त फॉर्मूला था अतिरिक्त दाब का उससे कैलकुलेट करेंगे। मान लीजिए एक बुलबुला है जिसकी त्रिज्या हमने आर ली है। अब इसके अंदर भी वायु है, इसके बाहर भी वायु है, इसके दो स्वतंत्र पृष्ठ हुए। अब इसके अंदर जो दाब है उसके कारण इस बुलबुले में एक्सपेंशन होगा और इसकी त्रिज्या में चेंज आ जाएगा, वृद्धि हो जाएगी। मान लीजिए इसकी त्रिज्या में वृद्धि हम डेल्टा आर लेते हैं, तो जो बुलबुला हमको मिल रहा है फाइनली उसकी त्रिज्या हो जाएगी आर प्लस डेल्टा आर, और इसी कारण ही इसके क्षेत्रफल में भी परिवर्तन होगा। तो हम क्षेत्रफल निकालेंगे और एक्चुअली इस दाब के कारण जो बुलबुले में प्रसार में किया गया कार्य है वही हमको ज्ञात करना है, क्योंकि यदि हम अतिरिक्त दाब का फॉर्मूला निकालते हैं तो हमको किए गए कार्य की गणना करनी होगी और कार्य बराबर होता है बल इंटू विस्थापन। तो एक एक करके हम स्टेप बाय स्टेप इस, अ, सूत्र को डिराइव करेंगे। तो पहले जैसे हमने डिराइव किया था बिल्कुल वैसे ही स्टेप से आगे बढ़ेंगे बच्चों। तो यहाँ पर जनरली बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं और बुलबुले और बूंद में जब एक, अ, किसी का भी व्यंजक ज्ञात करने आता है तो मिक्सअप कर देते हैं। इसलिए मैं अभी जो डेरिवेशन बताऊंगी पहले वाले से कंपेयर करके आप इसको आगे सॉल्व करते जाइए ताकि आगे कोई भी मिस्टेक ना हो। फर्क कहाँ पर आएगा? सिर्फ पृष्ठों का फर्क आएगा, क्योंकि बुलबुले के अंदर दो स्वतंत्र पृष्ठ होंगे, बाकी पूरे डेरिवेशन के स्टेप्स वैसे ही होंगे।
इस बुलबुले के अंदर मान लेते हैं अतिरिक्त दाब P है। अब इसको एक्सपैंड करने में जो इस अतिरिक्त दाब के कारण किया गया कार्य है, मान लीजिए वो W है और कार्य बराबर होता है बल इंटू विस्थापन, ये दूरी हम लेते हैं, और दाब का फॉर्मूला होता है बल बटे क्षेत्रफल, तो वहां से बल बराबर हम लिख सकते हैं दाब इंटू क्षेत्रफल। तो यहाँ पर भी हम लोग बल के स्थान पर लिखेंगे दाब इंटू क्षेत्रफल, और इस प्रकार हम लोग फॉर्मूला लिखने, लिख देते हैं और उस पर सारे मान रखते जाते हैं। दाब हमने लिया है P और गोल का क्षेत्रफल होता है फोर पाई आर स्क्वायर, तो यहाँ फोर पाई आर स्क्वायर लिखेंगे हम, क्योंकि ये जो दाब है इसी बुलबुले के अंदर ही है जिसकी त्रिज्या आर है, और इस एक्सेस प्रेशर के कारण ही इसकी त्रिज्या में परिवर्तन हो रहा है। तो यहाँ पर जो आप क्षेत्रफल ले रहे हैं वो फोर पाई आर स्क्वायर लेंगे। अब विस्थापन कितना हुआ, यानी कि त्रिज्या कितनी बढ़ी, तो डेल्टा आर है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे डेल्टा आर, ये दूरी हुई, दूरी के स्थान पर लिख दिया हमने। तो इस एक्सेस प्रेशर के कारण किया गया कार्य बराबर हो जाएगा P into four pi R square into delta R. अब देखते हैं क्षेत्रफल में क्या परिवर्तन होगा, जैसा हमने पहले भी निकाला है। यहाँ पर जो गोला ओरिजिनली था, मीन्स जो बुलबुला हमने लिया था ओरिजिनली जिसकी त्रिज्या आर थी, उसका क्षेत्रफल होगा फोर पाई आर स्क्वायर. अब जो एक्सेस प्रेशर ने काम किया उसके कारण अब त्रिज्या में वृद्धि हुई, इस, अ, बुलबुले का क्षेत्रफल होगा जिसकी त्रिज्या आर प्लस डेल्टा आर है, four pi R plus delta R का स्क्वायर। अब क्षेत्रफल में वृद्धि निकालना है तो अंतिम क्षेत्रफल माइनस प्रारंभिक क्षेत्रफल करेंगे, तो ये हो जाएगा four pi R plus delta R square minus four pi R square. और ऐसा ही हमने बूंद के लिए भी समीकरण लिखा था, बस फर्क यहीं पर आएगा। अभी तक के सारे स्टेप्स सेम थे, फर्क यहीं पर आएगा। अब यहाँ पर बुलबुले में दो स्वतंत्र पृष्ठ हैं और इसीलिए जो ये क्षेत्रफल में वृद्धि होगी वो दोनों पृष्ठों में होगी, अंदर वाले पृष्ठ में भी और ऊपर वाले पृष्ठ में भी। और इसीलिए अब हम जो क्षेत्रफल में वृद्धि हमको प्राप्त हो रही है उसे टू से गुणा कर देंगे, क्योंकि डबल कैलकुलेशन करने के बदले हम यहाँ पर सिंप्लीफाई करने के, अ, नज़रिए से टू से गुणा कर देते हैं और उसके बाद इसे आगे हम सॉल्व करते हैं जिससे कि हमको क्षेत्रफल में वृद्धि का समीकरण प्राप्त हो जाए।
और इसलिए हम बुलबुले के क्षेत्रफल में वृद्धि का समीकरण लिखें तो इस प्रकार लिखा जाएगा, डेल्टा ए बराबर टू इंटू अंतिम क्षेत्रफल माइनस प्रारंभिक क्षेत्रफल।
और ये होगा four pi r plus delta r square minus four pi r square. अब यहाँ पर a plus b whole square का फॉर्मूला लगाएँगे, जो होता है a square plus two a b plus b square. और इस प्रकार हम इस राशि को एक्सपैंड करते हैं तो लिख सकते हैं टू ब्रैकेट के अंदर फोर पाई और यहाँ पर हमने सूत्र लगाया और लिखे r square plus two r dot delta r plus delta r का स्क्वायर, ब्रैकेट बंद, minus four pi r square. अब इस फोर पाई को हम अंदर के सारे टर्म से गुणा कर देते हैं तो हमें मिलेगा टू ब्रैकेट के अंदर four pi r square plus eight pi r dot delta r plus four pi delta r का square minus four pi r square. अब इस टू को अंदर के सारे टर्म से गुणा करते हैं तो हमें मिलेगा eight pi r square plus sixteen pi r dot delta r plus eight pi delta r का square minus eight pi r square. यहाँ से eight pi r square, eight pi r square cancel हो जाएगा क्योंकि एक प्लस में एक माइनस में है। क्या बचता है हमारे पास? Sixteen pi r dot delta r plus eight pi delta r का स्क्वायर। अब हम देख रहे हैं ये जो बुलबुले की त्रिज्या में वृद्धि है इसका मान बहुत ही कम होता है, तो डेल्टा आर का मान बहुत कम होने के कारण यदि डेल्टा आर का वर्ग करते हैं तो उसका मान भी बहुत कम होता है और यूँ कहें कि हम इसकी उपेक्षा कर सकते हैं और इसीलिए हम लिखेंगे डेल्टा ए यानी कि क्षेत्रफल में वृद्धि बराबर 16 pi r dot delta r. अब हमारे पास सूत्र है कार्य बराबर SURFACE TENSION यानी कि पृष्ठ तनाव इंटू क्षेत्रफल में वृद्धि। इसी सूत्र में हम मान रख देते हैं। कार्य का फॉर्मूला हमने ज्ञात किया, यह है P dot four pi r square into delta R बराबर T और डेल्टा A का मान अभी ज्ञात किया हमने, जो होगा sixteen pi r dot delta r. और यहाँ से हम इसको सरल करें तो हमें मिलेगा P बराबर T into sixteen pi r dot delta r upon four pi r square into delta r. और इसे सरल करने पर हमें मिलेगा P equal to four T upon R. और यदि हम इस इक्वेशन को द्रव बूंद के अंदर अतिरिक्त दाब से कंपेयर करें तो ये उसका दुगना है।
तो इस प्रकार फाइनली हमने बुलबुले के अंदर एक्सेस प्रेशर का सूत्र देखा और इसे जब हम बूंद के एक्सेस प्रेशर से कंपेयर करते हैं तो ये उसका दुगना है। और ये फर्क क्यों आया, अब ये आपको समझ में आ गया होगा। अब ये बताइए, हम एक बुलबुला ले रहे हैं जो कि वायु में नहीं है बल्कि वो पानी के अंदर है या किसी द्रव के अंदर है। अब बताइए उसके अंदर एक्सेस प्रेशर का फॉर्मूला क्या होगा।
जब हम वायु में बुलबुले की बात करते हैं तो इसके दो स्वतंत्र पृष्ठ हो जाते हैं, क्योंकि बुलबुले के अंदर भी वायु है और बाहर भी वायु है, तो इसके दो स्वतंत्र पृष्ठ होंगे। लेकिन जब यही बुलबुला किसी द्रव के अंदर है, मान लीजिए पानी के अंदर ही है, तो ऊपरी सतह पर हम देखेंगे द्रव है, अंदर में ही केवल वायु है, तो अंदर की सतह ही स्वतंत्र होगी और इसलिए यहाँ पर इस बुलबुले में केवल एक ही स्वतंत्र पृष्ठ होंगे। तो यहाँ पर जब हम अतिरिक्त दाब का फॉर्मूला लिखते हैं तो ये बूंद के जैसा ही होता है और इसलिए यहाँ पर होगा P equal to two T upon R, जहाँ R इसकी त्रिज्या होती है और T पृष्ठ तनाव। तो इस प्रकार बच्चों कंपेयर करके आप पढ़िए तीनों स्थितियों को। हम सोचते हैं कि बूंद के लिए जो फॉर्मूला हमने अप्लाई किया वो खोखले बुलबुले के लिए कैसा एप्लीकेबल होगा। तो यहाँ पर जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो यही है कि बुलबुले में भी जो द्रव के अंदर रखा गया है उसमें भी एक स्वतंत्र पृष्ठ है और जब हम बूंद की बात करें तो उसमें भी एक ही स्वतंत्र पृष्ठ है। तो इसलिए यहाँ पर इन दोनों के ही दाब के फॉर्मूले एक समान होंगे, यानी कि P बराबर टू टी अपॉन are. बच्चों यहाँ पर आप एक विशेष प्रकार की नलियां देख रहे हैं, ट्यूब्स। ये जो नलियां हैं ये दोनों साइड से ओपन है और इसमें खास बात क्या है, ये बहुत ही बारीक है। इसका यदि आप छिद्र देखेंगे तो ये बहुत ही बारीक होता है और यहाँ पर इस ट्यूब में इसकी बाह्य त्रिज्या भी होगी और इसकी आंतरिक त्रिज्या भी होगी। तो ये भले ट्यूब मोटा हो, इसकी बाह्य त्रिज्या भले बड़ी हो, लेकिन इसकी आंतरिक त्रिज्या हमेशा बहुत ही कम होती है। और इस प्रकार की नली जिसकी आंतरिक त्रिज्या बहुत ही कम हो, नली तो लंबी है पर इसकी त्रिज्या बहुत ही कम है, इसकी लंबाई की तुलना में ये मान के चलेंगे कि इसको हम लोग कैलकुलेट ही नहीं करते। तो इस प्रकार की नली को हम कहते हैं केश नली और इंग्लिश में इसे हम कैपिलरी कहते हैं। अब केश नली क्यों कहते हैं, समझ में आ गया होगा। हमारे केश ये बहुत ही बारीक होते हैं और इसी प्रकार यदि इस केश नली के आंतरिक त्रिज्या को हम देखें तो ये भी बहुत ही बारीक होती है, तो इसीलिए इसे हम केश नली का नाम देते हैं। और जब किसी केश नली को द्रव में डुबाया जाता है तो इसमें द्रव इस नली में या तो ऊपर की ओर चढ़ जाता है या तो नीचे की ओर दब जाता है। अब ये विचित्र बात है, हमने यहाँ पर कोई भी अलग से प्रेशर नहीं लगाया, लेकिन जब हम इस नली को इसके अंदर डुबो देते हैं तो अपने आप ही द्रव इसमें चढ़ने लगता है या फिर इसमें दबने लगता है। और इस प्रॉपर्टी को, इस गुण को हम कहते हैं केशिकत्व और इंग्लिश में इसे हम कैपिलैरिटी कहते हैं, जिसके कारण नली में द्रव या तो ऊपर की ओर चढ़ता है या तो नीचे की ओर उतरता है।
अब किस प्रकार के द्रव इस नली में ऊपर चढ़ेंगे और किस प्रकार के द्रव ये नली में नीचे उतरेंगे, ये डिपेंड करता है इस ठोस और द्रव के पेयर पर, युग्म पर। जैसे कि हम पानी और कांच की बात करें, जब पानी में हम इस केश नली को डुबा देते हैं तो हम देखते हैं कि पानी में किस ट्यूब के अंदर इस पानी का मिनिस्कस कॉन्केव होता है, अवतल होता है। तो ऐसे द्रव जब वो ठोस के साथ कांटेक्ट में आते हैं और अवतल पृष्ठ का निर्माण करते हैं तो ऐसे द्रव इस कैपिलरी में ऊपर की ओर चढ़ते हैं, जैसे कि मैंने बताया जल और कांच के पेयर में। और यूँ कह सकते हैं कि जो द्रव किसी ठोस को भिगा सकता है तो उसमें हमेशा कैपिलरी में द्रव ऊपर की ओर चढ़ते हैं। लेकिन ऐसा द्रव जब वो ठोस के साथ संपर्क में आए और उसका स्वतंत्र पृष्ठ कॉन्वेक्स हो, यानी कि उत्तल हो, तो ऐसे द्रव इस कैपिलरी में नीचे की ओर दब जाते हैं, जैसे कि कांच और मर्क्यूरी का पेयर। मर्क्यूरी जब कांच के संपर्क में आता है तो इसका मेनिस्कस कॉन्वेक्स रहता है, उत्तल रहता है। और जब कैपिलरी को इस मर्क्यूरी के अंदर डुबोया जाएगा तो मर्क्यूरी इस कैपिलरी में हमेशा नीचे की ओर दब जाएगा। और दूसरे शब्द में हम यूँ कह सकते हैं कि जो द्रव ठोस के साथ मिलने पर ठोस को नहीं भिगाता, उन्हीं द्रव का जो मेनिस्कस होता है वो कॉन्वेक्स होता है, उत्तल होता है, और ऐसे द्रव ही केश नली में नीचे की ओर दब जाते हैं। तो आइए बच्चों, हम अपनी डेली लाइफ में केशिकत्व के कुछ उदाहरण देखते हैं। यदि हम एक बाल्टी में पानी लेते हैं और एक टावल लेते हैं, इधर टावल को हम बाल्टी में यदि साइड में रख देते हैं तो धीरे-धीरे पूरा टावल गीला हो जाता है। हमने तो उसका बस एक छोर डुबोया था या एक हिस्सा डुबोया था, लेकिन धीरे-धीरे टावल क्यों गीला हो गया? क्योंकि जो टावल होते हैं वो इस प्रकार बंधे रहते हैं कि उसमें छोटे-छोटे छिद्र के रूप में काम करते हैं, और ये छोटे-छोटे छिद्र कैपिलरीज के जैसे काम करते हैं, केश नली के जैसे कार्य करते हैं। और जब ये पानी के संपर्क में आते हैं तो पानी इन छिद्रों में ऊपर की ओर बढ़ने लगता है या फिर यूँ कहें फैलने लगता है, और धीरे-धीरे पूरा टावल गीला हो जाता है। इसलिए बच्चों, हम नहाने के बाद टावल का इस्तेमाल करते हैं शरीर को पोंछने के लिए, क्योंकि जैसे ही पानी के संपर्क में टावल आता है ये पानी इन छोटे-छोटे छिद्रों में ऊपर की ओर चढ़ने लगता है या यूँ कहे फैलने लगता है, और इसीलिए हम अच्छे तरह से अपने आप को ड्राई कर पाते हैं। आपने बच्चों इंक पेन देखा है? आजकल तो आप लोग सारे बॉल पेन का इस्तेमाल करते हैं, पर इंक पेन में जो नीब होती है उसमें आप देखेंगे बीच में कट लगी होती है इस प्रकार से।
और जब उस निब को हम किसी भी स्याही के सामने रखते हैं तो स्याही अपने आप उस निब में ऊपर की ओर चढ़ने लगती है। ये जो कट लगी हुई है इस निब के बीचों बीच में, वो एक्चुअली कैपिलरी की तरह काम कर रही है, केश नली की तरह। और जब उसको हम स्याही के कांटेक्ट में लाते हैं तो स्याही धीरे धीरे उस निब में ऊपर की ओर चढ़ने लगता है। और ऐसे ही तो बच्चों ब्लॉटिंग पेपर में भी होता है। स्याही सोखता जिसे हम कहते हैं, स्याही यदि गिर जाती है तो उसको सोखने के लिए हम स्याही सोखता का इस्तेमाल करते हैं। ये ब्लॉटिंग पेपर को भी आप ध्यान से देखेंगे तो उसमें छोटे छोटे छिद्र होते हैं और जब ये स्याही के कांटेक्ट में आते हैं, स्याही क्या, यदि ये पानी के कांटेक्ट में भी आएँगे तो यानी द्रव के कांटेक्ट में आएँगे तो ये द्रव इन छोटे छोटे छिद्रों में फैलने लगता है और धीरे धीरे ये पूरे द्रव को सोख लेता है। तो यहाँ पर भी कैपिलरिटी काम करती है, यानी कि केशिकत्व का गुण कार्य करता है। और इसी प्रकार यदि हम पेड़ पौधों में भी पानी देते हैं तो पानी कहाँ देते हैं आप? हम पानी उसकी जड़ों में देते हैं। हम पेड़ को पूरा पानी देना है बल्कि पूरे पत्तियों में एक साथ पानी नहीं देते हैं। हम पानी हमेशा पेड़ की जड़ों में ही देते हैं और जड़ से वह पानी ऊपर की ओर ट्रांसपोर्ट हो जाता है, पत्तों तक पहुँच जाता है। और पत्तों तक पहुँचने के लिए भी ये कैपिलैरिटी ही कार्य करती है। जो इसमें टिश्यूज होते हैं एक्चुअली वो इस पानी को सोखते हैं और वो छोटे-छोटे टिश्यूज कैपिलरीज की तरह कार्य करते हैं, जिसमें से जड़ में दिया गया पानी धीरे-धीरे पेड़ में ऊपर की ओर चढ़ने लगता है। ऐसे ही बच्चों, हम दिया जलाते हैं तो हम रुई की एक बत्ती बनाते हैं और उस बत्ती को हम इस प्रकार दिए में रखे तेल में डुबो देते हैं। आप देखेंगे बच्चों, धीरे से ये पूरी बत्ती गीली हो जाती है, तेल में ये डूब जाती है, या यूँ कहें कि तेल जो है बत्ती के एक सिरे से ऊपर की ओर अपने आप चढ़ जाता है। आप देखेंगे जब हम इसको एनलाइटन करते हैं, जला देते हैं, तो धीरे-धीरे उस दिए का तेल खत्म होने लगता है। एक्चुअली यहाँ पर जो फ्यूल है, ईंधन है, वो तेल है और वो किसकी सहायता से जल रहा है? उस बाती की सहायता से जल रहा है। और ये तेल उस बाती में धीरे-धीरे ऊपर की ओर बढ़ता है और वो धीरे-धीरे कंज्यूम होता है और वहां से हमको फायर एनर्जी मिलती है, या यूं कहें कि हम उस दिए की लौ को देख पाते हैं। तो रुई में इस तेल का बढ़ना भी केशिकत्व का एक एग्जाम्पल है। आपने बच्चों बारिश में देखा होगा कि दीवारें गीली हो जाती हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं सिलन आ गई है। दीवारें गीली क्यों हो जाती है?
अगर ठीक से प्लास्टर नहीं हुआ रहता है दीवारों में या फिर क्रैक्स होते हैं तो पानी रिसता है। अब पानी क्यों रिसेगा? क्योंकि वहां पर छोटे-छोटे छिद्र हो जाते हैं। और ईंटे का कंस्ट्रक्शन हम देखें तो ईंटे में छोटे-छोटे एयर कॉलम्स होते हैं, या यूं कहें कि वहां पे छिद्र होते हैं, और इसीलिए अगर ठीक तरीके से प्लास्टर नहीं हुआ रहता है तो ये पानी ईंटों तक पहुंच जाता है और इन ईंटों में जो कैपिलरीज होती है इसके कारण ये पानी पूरा फैलने लगता है और हम कहते हैं कि दीवारों में सीलन आ गई है। मतलब इन कैपिलरीज को यदि बंद कर दिया जाए तो वस्तुएं वाटरप्रूफ रहती हैं, मतलब वो पानी को सोखेगा नहीं। और इसलिए हम अपने साधारण कपड़ों की भी बात करें, यदि इन कपड़ों को हम पानी में डुबा देते हैं, केवल एक ही छोर हम डुबा रहे हैं, तो हम देखते हैं कि बहुत सारा एरिया गीला हो जा रहा है, क्योंकि कपड़े में भी जो छोटे-छोटे छिद्र होते हैं वो कैपिलरीज की तरह कार्य करते हैं, जो पानी को धीरे-धीरे सोखते हैं। लेकिन यदि इसी कपड़े में मोम को घिस दे और उसके बाद डुबा के देखें तो ये वाटरप्रूफ रहता है, गीला नहीं होता। तो अब ये गीला क्यों नहीं होता? क्योंकि मोम लगाने से यहाँ पे जो छोटे-छोटे छिद्र हैं कपड़ों के वो ढक जाते हैं, वो छुप जाते हैं या यूं का बंद हो जाते हैं। इसी कारण अब कैपिलरीज वहां पे समाप्त हो जाती हैं, केश नली का कॉन्सेप्ट खत्म हो जाता है और इसलिए जब उसको पानी में डुबाया जाता है तो ये पानी को अवशोषित नहीं करते हैं, एब्जॉर्ब नहीं करते हैं। ऐसे ही बच्चों आपके डेली लाइफ में बहुत सारे एग्जाम्पल्स और होंगे जो केशिकत्व से जुड़े होंगे। अब हम देखते हैं कि केश नली में ये द्रव किस प्रकार ऊपर चढ़ता है या किस प्रकार नीचे उतरता है। इसके लिए हम सूत्र भी ज्ञात करेंगे। तो सबसे पहले हम ऐसे ठोस और द्रव का युग्म लेते हैं जो एक दूसरे के संपर्क में आने पर द्रव की सतह अवतल हो जाती है, यानी कि उसका जो मेनिस्कस होता है वो कॉन्केव हो जाता है, अवतल पृष्ठ का निर्माण करते हैं। मान लीजिए हम जल और कांच की नली का केस लेते हैं, मतलब यहाँ पर जो हमने केश नली ली है वो कांच की बनी है। एक्चुअली बच्चों केश नली जो है वो प्लास्टिक की भी हो सकती है, और जैसे अभी हमने उदाहरणों में देखा था हम तो कपड़े में भी केश नली ढूंढ लिए थे, पर यहाँ हम जब प्रयोग करते हैं तो इस विशेष प्रकार की नली का इस्तेमाल करते हैं जो कि अलग-अलग मटेरियल्स की भी बनी होती है। पर जनरली जो हम लोग अपने स्कूल के लैब में देखते हैं वो केश नली या तो फाइबर की बनी होती है या तो फिर कांच की बनी होती है। तो यहाँ पर हमने केश नली ली है जिसे हमने यहाँ जल में डुबाया है। अब जल में डुबोने पर हम देखते हैं कि इसका मेनिस्कस कैसे होगा, इस प्रकार अवतल होगा, क्योंकि ये जल इस कांच को गीला करता है। अब हम देखते हैं कि इसमें ऐसा क्या होता है कि इस केश नली में ये जल अपने आप ऊपर की ओर बढ़ने लगेगा। तो इसके लिए हम अलग-अलग बिंदु पर दाब निकालते हैं और देखेंगे कि इस दाब के कारण ही, जो दाब में अंतर आ रहा है उसके कारण ही ये द्रव इस नली में ऊपर की ओर चढ़ने का प्रयास करेगा। अब यहाँ पर हम तीन बिंदु लेते हैं जो तीनों अलग-अलग स्थिति में हैं, ए, बी और सी। ये तीनों बिंदु के स्थिति में क्या अंतर है, पहले इसे हम बारीकी से समझते हैं। ए और बी बिंदु ये द्रव के अंदर हैं और दोनों एक ही क्षैतिज तल में हैं, पर बी बिंदु ये कैपिलरी के अंदर है जबकि ए बिंदु इस बीकर में है। बिंदु सी ये कैपिलरी के अंदर है पर ये द्रव में नहीं है बल्कि द्रव के ऊपर है। अब ये जो द्रव है ये खुला हुआ है या यूं कह सकते हैं ये वायु के संपर्क में है। इसका मतलब इसकी जो पृष्ठ है इसमें वायुमंडलीय दाब बना रहेगा, ये ए पर भी रहेगा, ये सी पर भी रहेगा और बाकी हिस्सों में भी ये नीचे की ओर कार्य करेगा। अब बिंदु सी को पर्टिकुलरली हम देखते हैं, ये कैपिलरी के अंदर है, ये द्रव के बाहर है और ये द्रव के बाहर अवतल पृष्ठ पर है। बिंदु सी द्रव के अवतल पृष्ठ में है, मतलब सी की तरफ से हम देखेंगे तो ये पृष्ठ धसी हुई नजर आएगी, इसलिए हम कह रहे हैं ये अवतल पृष्ठ पर है। जबकि हम बी बिंदु से देखें तो जो कैपिलरी के अंदर मेनिस्कस है उसकी सतह हमको कॉन्वेक्स लगेगी, उभरी हुई लगेगी, इसलिए हम कहेंगे कि बिंदु बी उत्तल पृष्ठ पर है। अब इसीलिए बिंदु सी का दाब बिंदु बी की तुलना में अधिक होगा, और कितना अधिक होगा इसका फॉर्मूला हम ऑलरेडी ज्ञात कर चुके हैं, two T upon R. Excess pressure का हमने फॉर्मूला निकाला है, ये होता है टू टी अपॉन are. तो यहाँ पर सी का दाब बी की तुलना में अधिक होगा और वो होगा टू टी अपॉन are. यहाँ पे टी SURFACE TENSION है, पृष्ठ तनाव, और आर ये इस मेनिस्कस की त्रिज्या है। मेनिस्कस यानी कि जो स्वतंत्र पृष्ठ है यहाँ पर आपको इस कैपिलरी के अंदर दिख रहा है, एक्चुअली वो कर्व्ड है और यदि इसको हम त्रिविमीय रूप से जोड़ते हैं तो यहाँ पर एक गोल का निर्माण होगा जिसकी एक त्रिज्या होगी। तो इस प्रकार हम देखें तो ये जो आर हमने कंसीडर किया है ये इस मेनिस्कस की त्रिज्या है। कैपिलरी की त्रिज्या मान लीजिए हम लोग स्मॉल are लेते हैं, तो जनरली कंफ्यूज हो जाते हैं बच्चे कि ये जो कैपिटल आर हमने लिया है वो कैपिलरी की त्रिज्या है, पर वो कैपिलरी की त्रिज्या नहीं है, वो मेनिस्कस की त्रिज्या है। और कैपिलरी की त्रिज्या को हम स्मॉल are से रिप्रेजेंट करेंगे, जिसको हम आगे सूत्र में यूज करने वाले हैं। अब हम देखते हैं बी बिंदु पर दाब कितना होगा।
इतना तो क्लियर है, ये C बिंदु की तुलना में टू टी अपॉन are कम होगा। यहाँ पे वायुमंडलीय दाब P है, तो हम B का दाब लिखेंगे P minus two T upon R. अब बिंदु A पर दाब कितना होगा? ये तो वायुमंडलीय दाब के बराबर ही होगा, यानी कि यहाँ पर हम A के दाब को केवल P लिखेंगे। अब बिंदु A और बिंदु B ये दोनों द्रव की सतह पर ही है, इसके स्वतंत्र पृष्ठ पर ही है समझो, और ये दोनों बिंदु द्रव के अंदर है। तो पास्कल के नियम के अनुसार A का दाब B के दाब के बराबर होना चाहिए, पर A का दाब तो वायुमंडलीय दाब के बराबर है, किंतु B का दाब वायुमंडलीय दाब में हम two T upon R minus कर रहे हैं। इसका मतलब B का दाब A की तुलना में कम है। तो क्या यहाँ पे पास्कल का नियम फेल है या पास्कल का नियम लागू नहीं होता? ऐसा नहीं है, यहाँ पर पास्कल का नियम लागू होता है और इसी पास्कल के नियम के आधार पर ही बिंदु A और बिंदु B का दाब बराबर होना चाहिए, और इस दाब को बराबर करने के लिए ही यहाँ पर कैपिलरी के अंदर द्रव का लेवल ऊपर की ओर बढ़ने लगेगा। तब तक बढ़ेगा जब तक बिंदु A और बिंदु B का दाब दोनों बराबर ना हो जाएं। क्योंकि बिंदु B का दाब कम था, उसको बिंदु A के बराबर आने के लिए यहाँ कैपिलरी के अंदर द्रव के लेवल को ऊपर बढ़ना ही होगा, और इस कैपिलरी के अंदर द्रव का लेवल इतना होगा कि B बिंदु का दाब A बिंदु के बराबर हो जाए, यानी कि वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाए। और वायुमंडलीय दाब की गणना करने का फॉर्मूला हमारे पास है, हम लोग लिखते हैं रो जी एच, जहां रो द्रव का घनत्व होता है, जी गुरुत्वीय त्वरण का मान होता है और एच हाइट होती है द्रव की। तो यदि हम इस कैपिलरी के अंदर द्रव स्तंभ की बात करें, फ्लूइड कॉलम की बात करें, तो यहाँ हम देखेंगे कि इस फ्लूइड कॉलम के अंदर दाब टू टी अपॉन are होगा और ये रो जी एच के बराबर होना चाहिए। अब इस कैपिलरी के अंदर जो द्रव का मेनिस्कस है उसको हम देखें तो ये अवतल है और इसमें जो पृष्ठ तनाव होगा इस कांटेक्ट पॉइंट पर वो नीचे की ओर होगा। मान लीजिए कोण बना रहा होगा थीटा और इस कैपिलरी की त्रिज्या हम आर ले रहे हैं और इस मिनिस्कस की त्रिज्या हमने कैपिटल आर ली है, इन दोनों के बीच का कोण भी थीटा होगा। और यहाँ से हम देखें तो कॉस थीटा बराबर होगा आर अपॉन आर. और इस प्रकार बच्चों यदि हम सूत्र से देखें तो जो कैपिलरी के अंदर लिक्विड का राइज हुआ है, इसकी हाइट h बराबर है two T cos theta upon R rho g. इसका मतलब जो हाइट है वो डिपेंड कर रहा है थीटा पर, एंगल पर, और ये एंगल है ये, अ, स्वतंत्र पृष्ठ के तनाव और ठोस के सतह के बीच में। और जो द्रव किसी ठोस को गीला करते हैं उसका मिनिस्कस हमेशा ही अवतल रहता है, नीचे की ओर धंसा हुआ रहता है। और ऐसे द्रवों के लिए हमेशा थीटा का मान एक न्यून कोण होगा, यानी 90 से कम होगा। और कॉस की बात करें तो यह मान हमेशा धनात्मक होगा, यानी कि h की वैल्यू हमेशा पॉजिटिव आएगी। और इस मैथमेटिकल डेरिवेशन के बाद हम ये कंक्लूड कर सकते हैं कि ये हमेशा ऊपर की ओर होगा। पॉजिटिव वैल्यू ऑफ h ले रहे हैं मतलब हमेशा हाइट में इंक्रीज होगा पहले वाली सतह की तुलना से यदि हम कंपेयर करते हैं तो। और इसीलिए जो द्रव ठोस को गीला करते हैं उस कंडीशन में हमेशा कैपिलरी को जब उस द्रव में डुबोया जाएगा तो द्रव का लेवल हमेशा उस कैपिलरी में इंक्रीज होगा। पर अब हम दूसरे प्रकार की द्रव और ठोस युग्म की बात करते हैं, ऐसा जो ठोस को गीला ना करें। जैसे कि हम यहाँ पर पारे और कांच का एग्जाम्पल ले लेते हैं। जब कांच की नली को इस प्रकार पारे में डुबाया जाता है तो उसकी सतह दब जाती है। ये तो हम प्रैक्टिकली करके देख चुके हैं, लेकिन मैथमेटिकली इसको हम देखते हैं और उसके सूत्र के आधार पर बाद में हम कंक्लूड करेंगे कि हमारा प्रयोग इस मैथमेटिकल ट्रीटमेंट से कैसे तालमेल रखता है। यहाँ पर भी हम तीन बिंदु लेते हैं, ए, बी और सी। यहाँ पर भी वैसी स्थिति है, ए और बी दोनों द्रव के अंदर है। फर्क ए और बी में क्या है? ए द्रव में है, स्वतंत्र पृष्ठ के नीचे, जबकि बी कैपिलरी के अंदर है, केश नली के अंदर है। अब इसी केश नली में ही हम द्रव के ऊपर एक और बिंदु ले रहे हैं, सी। अब यहाँ पर भी वायुमंडलीय दाब काम कर रहा है, नीचे की ओर कार्य करेगा। अब हम यदि हम बिंदु सी की बात करते हैं तो यहाँ पे वायुमंडलीय दाब ऊपर से लग ही रहा है। अब बिंदु बी को हम देखते हैं तो ये बिंदु बी इस कैपिलरी के अंदर अवतल पृष्ठ के नीचे है, मतलब अब इस स्थिति में बिंदु बी का दाब सी के तुलना में अधिक होगा।
और कितना अधिक होगा? टू टी अपॉन are, क्योंकि हमने ऐसे ही कर्व्ड पृष्ठ के लिए अतिरिक्त दाब का फॉर्मूला ज्ञात किया था और ये टू टी अपॉन are होता है। तो यहाँ पे इस स्थिति में दाब का मान अधिक होगा, यानी बी पोजीशन में दाब का मान अधिक होगा। तो हम बी बिंदु पर दाब लिखेंगे P plus two T upon R. अब बिंदु ए की बात करते हैं। बिंदु ए पर केवल वायुमंडलीय दाब कार्य कर रहा है, मतलब वहां पर दाब का मान केवल P होगा। और बिंदु ए और बिंदु बी ये दोनों एक ही क्षैतिज तल में है, दोनों द्रव के अंदर है और पास्कल के नियम के अनुसार बिंदु ए का दाब बिंदु बी के बराबर होना चाहिए। पर यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ए पर केवल वायुमंडलीय दाब कार्य कर रहा है, जबकि बी पर दाब वायुमंडलीय दाब के साथ साथ टू टी अपॉन are अधिक है। अब ये तो पास्कल के नियम के अनुसार संभव नहीं है। पास्कल के नियम के अनुसार ए और बिंदु बी के दाब को बराबर होना ही चाहिए और ये दाब को बराबर करने के लिए बिंदु बी के दाब को घटना है और इसीलिए कैपिलरी के अंदर अब द्रव का लेवल नीचे गिरने लगता है, इतना कि बिंदु ए का दाब बिंदु बी के बराबर हो जाए, यानी अब दोनों ही दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाए। और इस प्रकार हमने दोनों ही स्थिति में कॉन्सेप्ट को समझा, ऐसे द्रव के लिए जो ठोस को गीला कर रहे थे और ऐसे द्रव के लिए जो ठोस को गीला नहीं कर रहे थे। और इस प्रकार जब हम इस स्थिति में भी मैथमेटिकल कैलकुलेशन करें तो यहाँ पर हमको सूत्र मिलेगा h बराबर two T cos theta upon R rho g। मतलब फॉर्मूला तो हमें वही प्राप्त हुआ है जो हमें ऐसे द्रव और ठोस के युग्म के लिए मिला था जो द्रव ठोस को गीला कर रहे थे। पर यहाँ पर हम देखें कि h का मान थीटा पर निर्भर कर रहा है और जब हम ऐसे ठोस द्रव के युग्म की बात करें जो द्रव ठोस को गीला नहीं करते, उस कंडीशन में इनका मेनिस्कस इस प्रकार कॉन्वेक्स होता है। और यहाँ पर हम कोण निकालें यानी कि थीटा देखें तो ये हमेशा अधिक कोण होगा और ये मान हमेशा ऋणात्मक होगा। अब ये वैल्यू ऋणात्मक हुई तो h की वैल्यू भी ऋणात्मक हो जाएगी, यानी हाइट माइनस ले रहे हैं और ये माइनस हाइट का मतलब होगा कि जो पहले वाली सतह थी उसकी तुलना में अब ये कम हो जाएगी, अपोजिट डायरेक्शन को शो करेगा। और इसका मतलब ये है कि कैपिलरी के अंदर अब द्रव का लेवल दब जाएगा।
और ऐसा ही होता है कांच और मर्क्यूरी के पेयर में, क्योंकि मर्क्यूरी कांच को नहीं भिगोती और इसीलिए जब हम कांच की कैपिलरी को मर्क्यूरी में डुबोते हैं तो उसका लेवल भी दब जाता है। और यदि हम ऐसी कैपिलरी ले रहे हैं जो पैराफिन वैक्स की बनी हो और इसे जब जल में डुबाया जाता है, अभी तक हमने क्या समझा था कि जल में डुबाने से जल का लेवल बढ़ता है, लेकिन वो किस कंडीशन में था? जल और कांच के पेयर के लिए था। लेकिन अभी जो हमने पेयर लिया है वो पैराफिन वैक्स और यानी कि मोम, पैराफिन मोम एक अलग पदार्थ रहता है बच्चों, और इसकी कैपिलरी यदि हम बनाते हैं और इसे जब हम जल के अंदर डुबाते हैं तो यहाँ पर जल का लेवल बढ़ता नहीं है, बल्कि मर्क्यूरी की तरह कार्य करता है और यहाँ पर जल का लेवल नीचे की ओर धंस जाता है, क्योंकि पैराफिन वैक्स को जल गीला नहीं करता, इसलिए इसका मेनिस्कस कॉन्वेक्स होता है। और इसी कारण यहाँ पर जब इस प्रकार की कैपिलरी का इस्तेमाल किया जाएगा तो इसके अंदर जल का लेवल हमेशा इसके स्वतंत्र पृष्ठ की तुलना में दबा हुआ रहेगा। अभी जो हमने डेरिवेशन देखा था तो हमने वहां पर एक समीकरण देखा, एच रो जी बराबर टू टी अपॉन are, जहां टी द्रव का पृष्ठ तनाव था, आर द्रव के मेनिस्कस की त्रिज्या, रो द्रव का घनत्व, जी गुरुत्वीय त्वरण और एच कैपिलरी में हाइट। और इस समीकरण से हम देखें आर इंटू एच बराबर होगा two T upon rho g. ये हम राइट हैंड साइड को देखें तो टी यानी कि पृष्ठ तनाव, किसी भी लिक्विड की बात करें तो नियत ताप पर ये पृष्ठ तनाव नियत ही रहेगा। गुरुत्वीय त्वरण जी, ये भी पृथ्वी की सतह की बात करें, एक ही स्थान की बात करें तो ये भी एक नियत राशि है। रो यानी कि द्रव का घनत्व, वो भी एक नियत राशि है। यानी राइट हैंड साइड में जितनी भी राशियां मौजूद है वो एक नियत राशि है। तो हम यूं लिख सकते हैं आर इंटू एच बराबर नियतांक, यानी कि मेनिस्कस की त्रिज्या और कैपिलरी में उसकी हाइट का गुणनफल देखें तो वो एक नियत राशि ही होती है। और इसलिए जब हम कैपिलरी को किसी द्रव में डुबोते हैं, ऐसा द्रव जो कैपिलरी को गीला कर रहा हो, उसके पदार्थ को गीला कर रहा हो, तो वो एक लेवल तक ऊपर बढ़ता है। मान लीजिए जो हमने नली ली है वो अपर्याप्त है, मतलब छोटी है, जितना राइज हुआ है हाइट में उसकी तुलना में मान लीजिए कैपिलरी की हाइट कम है, और यदि ऐसी वाली कैपिलरी को हम किसी द्रव में डुबोते हैं तो क्या होगा? क्या द्रव उसमें बढ़ते बढ़ते इतना ऊपर आ जाएगा कि कैपिलरी से बाहर हो जाएगा?
इस प्रयोग को हमने जब करके देखा तो इसमें द्रव का लेवल ऊपर की ओर बढ़ा कैपिलरी में, लेकिन कैपिलरी की ऊपरी सतह पर आकर ये स्टॉप हो गया, मतलब ये कैपिलरी से बाहर नहीं गिरा। तो ऐसा क्यों हुआ? यदि सूत्र को हम देखें, आर और एच का गुणनफल एक नियत राशि होती है और यदि हम ये अपर्याप्त हाइट को एच डैश लेते हैं और इसमें मिनिस्कस की जो त्रिज्या है उसको आर डैश लेते हैं तो ये आर और एच के बराबर ही होनी चाहिए। तो हम लिख सकते हैं एच डैश आर डैश बराबर आर एच बराबर एक नियत राशि। इसका मतलब जब हाइट सफिशिएंट रहती है तब उस कैपिलरी के अंदर द्रव का मिनिस्कस नियत रहता है और उसी त्रिज्या के मिनिस्कस से ही वो ऊपर की ओर चढ़ता है। लेकिन जब हाइट अपर्याप्त होती है तो इसकी त्रिज्या में परिवर्तन हो जाता है और ये परिवर्तन कुछ इस प्रकार रहता है कि आर डैश और एच डैश को गुणा करें तो वो आर और एच के बराबर ही हो, यानी कि एक नियत राशि हो। और इसीलिए जब इस अपर्याप्त ऊंचाई की कैपिलरी में जब द्रव ऊपर की ओर बढ़ेगा तो उसकी त्रिज्या में परिवर्तन होता जाएगा और ये परिवर्तन कुछ इस प्रकार होगा कि जब ये कैपिलरी की ऊपर सतह में पहुंचेगा वहां पर इसका जो चढ़ाव है कैपिलरी में वो स्टॉप हो जाता है और इसलिए कैपिलरी एकदम टॉप लेवल तक भरी हुई रहती है, लेकिन कैपिलरी से बाहर गिरती नहीं है। और ऐसा ही आप किसी भी स्थिति में देंगे, देखेंगे तो ऐसा ही होगा। मान लीजिए हम, अ, स्पेसशिप की बात करते हैं, किसी उपग्रह में ये कैपिलरी और द्रव को ले जाते हैं और जब कैपिलरी को उस द्रव में डुबोया जाएगा तो यहाँ पर कैपिलरी में द्रव ऊपर की ओर बढ़ेगा, पर हम जानते हैं कि स्पेसशिप में उपग्रहों के अंदर तो भारहीनता की स्थिति होती है, तो ये ऊपर की ओर बढ़ते जाएगा। तो हमको ऐसा लग रहा होगा कि ये कैपिलरी से बाहर निकल जाएगा, लेकिन उस समय पर भी यहाँ पर ऐसी व्यवस्था होती है जैसे कि हम फॉर्मूले के अनुसार देख रहे हैं, ये द्रव ऊपर तक बढ़ेगा और कैपिलरी के टॉप लेवल तक जाके, उसके सिरे तक जाके रुक जाएगा, यानी कि कैपिलरी पूरी तरीके से भरी हुई होगी लेकिन द्रव इससे बाहर नहीं आएगा। तो इस प्रकार बच्चों हमने कैपिलरी से जुड़े हुए फॉर्मूले को डिराइव किया, इसके कॉन्सेप्ट को समझा। बच्चों कैपिलरी से जुड़ी हुई एक और एक्टिविटी आप खुद से घर में भी कर सकते हैं या फिर स्कूल में भी करके देखिए अपने दोस्तों के साथ, आपको ये यकीनन बहुत ही आनंद देगा। आप दो बीकर ले लीजिए, दो बर्तन ले लीजिए और दोनों में, आ, कोई लिक्विड ले लीजिए, दोनों में एक ही लिक्विड ले लेते हैं हम लोग, पानी ले लेते हैं। अब दोनों में अंतर करने के लिए हम लोग एक बीकर में रखे हुए पानी को कुछ कलर डाल देते हैं। मान लीजिए आप उसमें दो चार बूंद स्याही डाल दिए या फिर नील या उजाला जो आप अपने कपड़ों में डालते हैं वो डाल दिए, या फिर आलता जिसे हम कहते हैं जिसका रंग लाल होता है उसे भी आप डाल सकते हैं, इसे केवल डिफरेंट रंग देने के लिए।
और आपके पास स्कूल के लैब में ब्लॉटिंग पेपर होगा, आप चाहे तो उसे इस्तेमाल कर सकते हैं, नहीं तो आपके पास यदि टिश्यू पेपर होता है, टिश्यू पेपर भी हम देखते हैं कि बहुत ही छिद्रों से मिलकर बना होता है जो आसानी से पोंछने के काम आता है। तो ऐसे टिश्यू पेपर का भी आप ऐसा दबा कर फोल्ड करके उसको एक लंबा आकार दे दीजिए। यदि फोल्ड नहीं भी करेंगे तो क्या है वो लूज़ हो जाता है, तो थोड़ा फोल्ड करके उसको आकार दे दीजिए ताकि वो एक स्ट्रॉन्ग रूप ले ले। अब हम बीकर में एक जगह पे टिश्यू पेपर को डुबो देते हैं और दूसरे बीकर में भी डुबो देते हैं। हमने एक ही बीकर के पानी को रंगीन किया है, लेकिन आप थोड़ी देर बाद देखेंगे दूसरे बीकर का पानी भी रंगीन हो जाता है। अब बताइए ऐसा क्यों हुआ होगा? यहाँ पर भी कैपिलरी का इफेक्ट आप देखेंगे, यानी कि केशिकत्व का प्रभाव आप देखेंगे। जो टिश्यू पेपर होता है या ब्लॉटिंग पेपर होता है, इसमें छोटे-छोटे छिद्र होते हैं जो कैपिलरी की तरह काम करते हैं। इसलिए आपने जिस बीकर में डुबोया था, जो रंगीन था, वहाँ से द्रव ऊपर की ओर बढ़ना स्टार्ट हुआ और ये दूसरे वाले बीकर तक पहुँच गया और इसलिए दूसरे वाले बीकर का रंग भी उसी के अकॉर्डिंगली चेंज हो जाता है। तो है ना मज़ेदार? आप भी इस एक्टिविटी को अपने स्कूल में या फिर घर में ज़रूर करके देखिएगा। वैसे बच्चों, कैपिलरी पर आधारित आपके कोर्स में एक प्रैक्टिकल भी है जिसमें हमें द्रव के SURFACE TENSION, पृष्ठ तनाव को कैलकुलेट करना है और इसके लिए आपको कांच की कैपिलरी दी जाती है और इसका प्रयोग करके आपको शुद्ध जल का पृष्ठ तनाव ज्ञात करना होता है। तो फॉर्मूला तो आप यही इस्तेमाल करेंगे, एच बराबर two T cos theta upon rho R G. और सूत्र में हम देखें तो कॉस थीटा की वैल्यू होगी यहाँ पर वन, क्योंकि शुद्ध जल और स्वच्छ कांच के लिए थीटा का मान जीरो डिग्री होता है। मतलब यहाँ पर मिनिस्कस फ्लैट मिलती है हमको। एक्चुअली जब आप प्रैक्टिकल करोगे अपने स्कूल के लैब में तो आपको इतना शुद्ध जल प्राप्त नहीं होता, इसलिए आप जब इसको कैपिलरी के अंदर देखेंगे तो हो सकता है आपको मिनिस्कस थोड़ा सा कर्व्ड मिले, पर आप शुद्ध जल लेंगे तो ये हमेशा फ्लैट होगा, समतल होगा और कॉस जीरो का मान वन होगा। और हम यहाँ पर यही थ्योरी को अप्लाई करके इस पूरे प्रैक्टिकल को कंप्लीट करते हैं। लेकिन जैसे मैंने बताया कि आपको शुद्ध जल प्राप्त नहीं होता, इसलिए हो सकता है कि जो आपका एक्सपेरिमेंटल कैलकुलेशन आ रहा हो वो थ्योरी से थोड़ा सा डिफरेंट हो जाए, जो प्रमाणिक मान दिया गया हो उस प्रमाणिक मान की तुलना में कम या ज़्यादा हो जाए। और यही तो त्रुटियां हैं जो प्रयोग करते समय आ जाती हैं और हम उसको कंसिडर करते हुए प्रैक्टिकल को आगे बढ़ा लेते हैं। तो बच्चों, यदि हम शुद्ध जल ले रहे हैं और स्वच्छ कांच ले रहे हैं, ये दोनों के पेयर के लिए हम थीटा बराबर जीरो डिग्री लेंगे और उस समय फॉर्मूला हो जाएगा एच बराबर two T upon R rho G. और यहाँ से हम देखें तो टी बराबर हमें मिलेगा H R rho G upon two. और इसी सूत्र की सहायता से हमें उस शुद्ध जल का पृष्ठ तनाव ज्ञात करना होता है। अब इस फॉर्मूले में देखें तो रो ये जल का घनत्व है, ये कांस्टेंट है, ये आपको मालूम है। जी ये भी गुरुत्वीय त्वरण का मान है, पृथ्वी की सतह पर हम ले रहे हैं तो 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर ही लेंगे। मतलब अब हमको इस प्रैक्टिकल में टी का मान ज्ञात करने के लिए ये हाइट ज्ञात करनी होती है, मतलब कैपिलरी में कितना ऊंचा जल का लेवल बढ़ा और साथ-साथ उस कैपिलरी की त्रिज्या ज्ञात करनी होती है। अब सोचेंगे कैपिलरी की त्रिज्या आप कैसे ज्ञात करेंगे, क्योंकि बड़े वस्तुओं की त्रिज्या तो हम आसानी से प्रयोग करते समय वर्नियर कैलिपर से या स्क्रू गेज से भी ज्ञात कर लेते हैं, लेकिन इस कैपिलरी के अंदर की त्रिज्या ज्ञात करना हमारे लिए उतना ही मुश्किल होगा। तो यहाँ पर हम लोग ट्रैवलिंग माइक्रोस्कोप की सहायता से इस प्रैक्टिकल को करते हैं। ट्रैवलिंग माइक्रोस्कोप की सहायता से कितना राइज हुआ कैपिलरी के अंदर द्रव का वो भी ज्ञात करते हैं, साथ-साथ हम कैपिलरी की त्रिज्या भी ज्ञात करते हैं। तो बच्चों बड़ी सावधानी के साथ ये प्रैक्टिकल किया जाता है ट्रैवलिंग माइक्रोस्कोप की सहायता से। और जब आप SURFACE TENSION का मान ज्ञात कर लेंगे तो इस मान को आप व्यक्त करते हैं न्यूटन प्रति मीटर में, क्योंकि बच्चों किसी भी क्वांटिटी को जब हम ज्ञात करते हैं तो उस भौतिक राशि का मात्रक लिखना उतना ही आवश्यक होता है, क्योंकि वो उस भौतिक राशि की पहचान होती है। तो आप कभी भी चाहे तो न्यूमेरिकल सॉल्व कर रहे हैं उस समय भी मात्रक को आप ज़रूर लिखें। अगर मात्रक नहीं लिखते हैं तो आंकिक प्रश्न में मार्क्स भी कट जाते हैं। तो चलिए बच्चों, इस पर आधारित हम कुछ न्यूमेरिकल क्वेश्चंस भी बनाते हैं।
एक द्रव का घनत्व 8.3 किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब है। यदि 1.68 point six eight into ten to power minus five metre व्यास की केश नली को इस द्रव में डुबाने पर उसमें चढ़े द्रव स्तंभ की ऊंचाई 8.93 सेंटीमीटर हो तो उस द्रव का पृष्ठ तनाव ज्ञात कीजिए। इस प्रश्न में दिया गया है कि स्पर्श कोण का मान 0 डिग्री लीजिए। इस प्रश्न में क्या दिया गया हम देखते हैं। रो बराबर 8.3 केजी प्रति मीटर क्यूब। केस नली की व्यास दी गई है, यानी कि टू are बराबर 1.6 point six into ten पर माइनस फाइव मीटर है, जहां पर आर हमने इस केश नली की त्रिज्या ली है, तो आर बराबर होगा 0.84 point eight four into ten to the power minus five metre और हाइट दिया गया है 8.93 सेंटीमीटर। अब इसे मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो ये होगा 8.93 point nine three into ten to the power minus two metre. Theta बराबर 0 डिग्री है और जी का मान पृथ्वी की सतह पर हम 9.8 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर लेते हैं। अब हम फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। T बराबर होता है one by two H R rho G. अब यहाँ पर हम सूत्र अप्लाई करेंगे।
फॉर्मूले से SURFACE TENSION T बराबर होता है one by two H R rho G. अब सब वैल्यू यहाँ पर हम पुट कर देते हैं तो हमें मिलेगा one by two into eight point nine three into ten to the power minus two into zero point eight four into ten to the power minus five into eight point three into nine point eight और सबको सॉल्व करने पर हमें मिलेगा three point zero five into ten to the power minus two newton प्रति मीटर। प्रश्न, एक केश नली की त्रिज्या 0.05 सेंटीमीटर है। इसे जल में ऊर्ध्वाधर खड़ा किया जाता है। नली में जल कितनी ऊंचाई तक चढ़ेगा? जल का पृष्ठ तनाव 0.073 न्यूटन प्रति मीटर है। इस प्रश्न में दिया गया है R बराबर 0.05 सेंटीमीटर यानी कि 0.05 into ten to the power minus two metre, T बराबर 0.073 न्यूटन अपॉन मीटर। जल का घनत्व होता है रो बराबर ten to the power three K G प्रति मीटर क्यूब और जी बराबर 9.8 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर और थीटा बराबर 0 डिग्री लेंगे। सूत्र अनुसार हम जानते हैं h बराबर होता है two T cos theta upon R rho G. सारे मान को इस सूत्र में रखने पर हमें मिलेगा two into zero point zero seven three cos zero upon zero point zero five into ten to the power minus two into ten to the power three into nine point eight. इसे आगे सॉल्व करते हैं तो हमें मिलेगा two into zero point zero seven three upon zero point zero five into ninety eight और हल करने पर हमें मिलेगा two point nine eight into ten to the power minus two metre और हम लिख सकते हैं टू पॉइंट नाइन एट सेंटीमीटर।